नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 9 अप्रैल 2024 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल में बिगड़ेगा मौसम, कई भागों में लगातार पाँच दिनों तक बारिश की संभावना है। हिमाचल प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के चलते जो है मौसम बिगड़ने के आसार हैं। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला की ओर से प्रदेश के कई भागों में 11 से 15 अप्रैल तक मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान है। वहीं 9 व 10 अप्रैल को भी मध्य और उच्च पर्वतीय एक दो स्थानों पर बारिश बर्फबारी हो सकती है। ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता से 13 से 15 अप्रैल तक प्रदेश में अधिकतर स्थानों पर बारिश, जबकि चोटियों पर बर्फबारी की संभावना है। सीएम सुक्खू बोले, चुनावों में नाक बचाने के लिए नौटंकी कर रहे जयराम। सत्ता की भूख पूरा नहीं होने पर अब बीके विधायकों को साथ लेकर पूर्व मुख्यमंत्री धूमल के पांव पकड़े जा रहे हैं। चुनावों में नाक बचाने के लिए नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर नौटंकी कर रहे हैं। सत्ता की भूख पूरा नहीं होने पर अब बीके विधायकों को साथ लेकर पूर्व मुख्यमंत्री धूमल के पांव पकड़े जा रहे हैं। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सर्किट हाउस हमीरपुर में पत्रकारों से बातचीत में यह बात कही। उन्होंने कहा कि नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर को सीएम रहते हमीरपुर जिले की याद नहीं आई। मुख्यमंत्री बनने पर वह हमीरपुर में नहीं पहुंचे। अब विपक्ष में उन्हें हमीरपुर की याद आ रही है। हमीरपुर जिले के विधायकों को भाजपा की सत्ता में जयराम ठाकुर से मिलने का समय नहीं मिलता था। मुकेश अग्निहोत्री बोले, विक्रमादित्य सिंह, विनोद सुल्तानपुरी और विवेक शर्मा हमारे प्रत्याशी। हिमाचल प्रदेश के उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि मंडी से विक्रमादित्य सिंह, शिमला से विनोद सुल्तानपुरी और कुटलैहड़ से विवेक शर्मा हमारे प्रत्याशी होंगे। मंगलवार को जिला ऊना में मीडिया से बात करते हुए अग्निहोत्री ने कहा कि कांग्रेस से विधायकों कांग्रेस से उपचुनाव तो जीतेगी जीतेगी ही, इसके बाद निर्दलीय विधायकों वाले तीन विधानसभा क्षेत्र सहित शिमला ग्रामीण और कसौली में भी पार्टी जीत दर्ज करेगी। मुकेश ने कहा कि विक्रमादित्य सिंह युवा उम्मीदवार हैं, हमीरपुर से संभावित प्रत्याशी सतपाल रायजादा है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने सरकार गिराने की कोशिश की, लेकिन कांग्रेस की सरकार मजबूत है। डांड बाजार में भीषण अग्निकांड, तीन कमरों के साथ एक दुकान राख, सिलेंडर फटने से दहशत। हिमाचल प्रदेश के चंबा के डांड सलूणी तहसील के डांड बाजार में भीषण अग्निकांड हुआ है। अग्निकांड में तीन कमरों के साथ एक दुकान जलकर राख हो गई। वहीं कमरे में मौजूद एलपीजी सिलेंडर व फ्रिज फटने से लोगों में दहशत का माहौल पैदा हो गया। आग से करीब चार लाख रुपए का नुकसान हुआ है। इस अग्निकांड में परिवार का रोजी रोटी का ज़रिया छीन लिया है। बताया जा रहा है कि दुकान बंद करने के बाद यह हादसा हुआ। पटवारी संजीव कुमार ने कहा कि विभागीय टीम ने मौके पर पहुंचकर प्रभावित परिवार को पाँच हज़ार रुपये की फौरी राहत दी है। लोकसभा इलेक्शन दो विधायकों को लोकसभा चुनाव लड़ाकर भी जोखिम में नहीं हिमाचल सरकार बिछाई नई बिसात। हिमाचल में कांग्रेस के दो विधायकों को लोकसभा चुनाव में उतारकर भी राज्य सरकार में बहुमत कायम रखने का संदेश देने की तैयारी में है। कांग्रेस ने अब विधानसभा उपचुनाव के साथ ही लोकसभा चुनाव भी आक्रामक तरीके से लड़ने की नई बिसात बिछा दी है। व्यवस्था परिवर्तन के नारे पर चलते हुए दोनों तरह के चुनावों के लिए कांग्रेस ने अलग अलग रणनीति बनाते हुए भाजपा को घेरने की कार्य योजना बनाई है। कोटगढ़ के जरोल में गाँव में, जरोल गाँव में अग्निकांड, मकान में भड़की भीषण आग, लाखों का नुकसान। कोटगढ़ के जरोल गाँव में भीषण अग्निकांड हुआ है। गाँव के कुलदीप मेहता के मकान में आग भड़क गई। आग से लाखों रुपए का नुकसान हुआ। तस्वीरें आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के शिमला से न्यूज़ है। शिमला ज़िले के कोटगढ़ के जरोल गाँव में भीषण अग्निकांड हुआ है। गाँव के कुलदीप मेहता के मकान में आग भड़क गई। आग से लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। स्थानीय लोगों ने अपने स्तर पर आग बुझाने का प्रयास किया। साथ ही अग्निशमन विभाग व स्थानीय प्रशासन को भी सूचित किया। फ़िलहाल आग में किसी के झुलसने की सूचना नहीं है। चैत्र नवरात्रि हिमाचल के शक्तिपीठों में उमड़े श्रद्धालु। ज्वालामुखी में कन्या पूजन के साथ नवरात्र शुरू। नवरात्र के लिए प्रदेश के सभी शक्तिपीठों समेत अन्य मंदिरों को भव्य रूप से सजाया गया है। तस्वीरें देख सकते हैं। शिमला प्रतिभा सिंह बोली, लोकसभा चुनाव में भाजपा की कोई जुमलेबाजी चलने वाली नहीं। सांसद प्रतिभा सिंह ने कहा कि भाजपा को अपने 10 साल के कार्यकाल का लेखा जोखा देते हुए बताना चाहिए कि उन्होंने पिछले चुनावों के दौरान लोगों से किए कितने चुनावी वादे जो है पूरे किए हैं। कुल्लू के बबेली में शेड में लगी आग, व्यक्ति झुलसा। तस्वीरें आप देख सकते हैं। कुल्लू जिला मुख्यालय से करीब सात किलोमीटर दूर बबेली में एक शेड में आग लग गई। आग में व्यक्ति झुलस गया है। मंडी न्यूज़ बाल चौकी में कार की टक्कर से छह वर्षीय बच्ची की बच्ची की मौत, चालक गिरफ़्तार। प्रदेश के मंडी ज़िले के सराज क्षेत्र के बाल चौकी ज़ीरो पॉइंट में मंगलवार सुबह कार की टक्कर से एक छह साल बच्ची की मौत हो गई। तस्वीरें आप देख सकते हैं। जयराम को नींद में भी नज़र आ रही सीएम की कुर्सी। हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा है कि 4 जून के बाद हिमाचल प्रदेश में भाजपा वेंटिलेटर पर होगी, क्योंकि वोट की चोट से जनता भाजपा को कोमा में पहुँचाने वाली है। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर को तो अब नींद में भी मुख्यमंत्री की कुर्सी नज़र आ रही है। वह मुख्यमंत्री बनने के मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। सत्संग सुनने गई थी, लौटी तो लुट चुका था सारा सामान। बड़सर में चोरों के हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। इस बार राजा स्वामी सत्संग सुनने जम्मू गई एक महिला के घर से लोग लाख, लाखों के गहने चुरा ले गए। चोरों ने बिजड़ी ब्लॉक की झिंझियाणी पंचायत के दरकोटी गाँव की लीला देवी पत्नी स्वर्गीय ज्ञानचंद के घर में चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया। नवरात्र के पहले ही दिन यूँ झपट पड़ी मौत। पुलिस थाना ज्वाली के अधीन हार हार में मोटरसाइकिल की ट्रैक्टर से टक्कर होने से मोटरसाइकिल चालक की मौत हो गई। मृतक की पहचान चेतराम इकतीस वर्षीय पुत्र ओंकार सिंह निवासी सुजानपुर पठानकोट के रूप में हुई है। मंडी चिवणी बस स्टैंड के पास सड़क से नीचे लुढ़की जेसीबी ऑपरेटर की मौत। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मंडी जिला के तहत चिवणी बस स्टैंड के पास मंगलवार प्रातः लोक निर्माण विभाग जंजाली की जेसीबी सड़क से नीचे लुढ़क गई, जिससे ऑपरेटर की घटनास्थल पर मौत हो गई। इसके अलावा जेसीबी में सवार एक अन्य व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। कुल्लू, बजौरा और तलोगी में पंद्रह दशमलव चौरासी ग्राम हीरोइन बरामद, कांगड़ा के युवक सहित दो गिरफ्तार। पुलिस ने कुल्लू जिले के बजौरा और तलोगी में दो युवकों को पंद्रह दशमलव चौरासी ग्राम हीरोइन के साथ गिरफ्तार किया है। आरोपियों के खिलाफ पुलिस ने मादक द्रव्य अधिनियम के तहत मामले दर्ज किए हैं। कंगना ने कहा था सामने युवा प्रत्याशी होना चाहिए, विक्रमादित्य होंगे कांग्रेस का चेहरा। डिप्टी सीएम मुकेश अग्निहोत्री मंगलवार को जिला ऊना के कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र के कांग्रेस कार्यकर्ताओं के बीच पहुँचे और उन्होंने लोकसभा चुनाव के साथ साथ उपचुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं को टिप्स दिए। तो दोस्तों, अगली जो न्यूज़ है, ऊना से चूल्हा जल, जलते चूल्हे में गिरा दो वर्षीय मासूम झुलसने से गई जान। पुलिस थाना टालीवाल के तहत बातड़ी स्थित झुग्गी झोंपड़ी में एक प्रवासी मजदूर का दो वर्षीय मासूम आग से जलते चूल्हे में गिर गया। आग की चपेट में आने से झुलसे मासूम की पीजीआई चंडीगढ़ ले जाते हुए मौत हो गई। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। खबरें धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।